हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारा चैनल the bridge में। और आपसे हम एक नया सब्जेक्ट स्टार्ट करने जा रहे हैं, जो कि इलेक्ट्रिशियन आईटीआई वालों के लिए और जो बंदे पॉलिटेक्निक डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल से किए हुए हैं उनके लिए रहेगा। इसमें जो स्टडी रहेगी पीडीएफ नोट्स के माध्यम से होगी और इसमें सारा जो स्टडी मटेरियल है वो हिंदी में रहेगा। इसमें न्यूमेरिकल प्लस रहेंगे, जो कि आने वाले ओवरऑल इंडिया के कंपटीशन एग्जाम से रिलेटेड रहेगा। इसके बाद ये सब्जेक्ट है, इसमें बेसिक जिसको जिसमें थ्योरी पे ज़्यादा फोकस किया जाएगा। इसके बाद एक बार ये सारा सिलेबस कवर होने के बाद में एक और हाई लेवल का मटेरियल के लिए और हम दूसरा क्लास स्टार्ट करेंगे, जिसमें कि हाई लेवल की स्टडी की जाएगी। इसमें खास बात यह है कि इसमें प्रॉपर आपको नोट्स लिखा हुआ मिल रहा है और इसके बाद में क्लास के बाद में जो जैसे कि एक यूनिट ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद में आपको प्रॉपर पीडीएफ भी प्रोवाइड कराया जाएगा। लेकिन आप लोगों को भी सेल्फ नोट्स बनाना है, क्योंकि कुछ ऐसी चीज़ें रहेगी जो मैं अपने शब्दों के द्वारा बता दिया करूँगा जो कि इसमें लिखा नहीं होगा, तो वो प्लस पॉइंट रहेगा कि आप नोट्स बनाए। अन्यथा जो मैं पीडीएफ दूँगा उसमें जो मैं यहाँ पे पढ़ाऊँगा, जो एक्सप्लेन करूँगा वही रहेगा, पर जो मैं एक्स्ट्रा चीज़ें आप लोगों को एक्सप्लेन करूँगा वो चीज़ें इसमें इंक्लूड नहीं हो पाएगी। इसलिए अच्छा रहेगा कि खुद से नोट्स बनाए। और जो हमारी स्टडी होगी वो स्टेप बाय स्टेप होगी। इस प्रकार आपके सारे सब्जेक्ट कवर करवा दिए जाएँगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बेसिक ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। यह एक परमाणु है जिसकी बाहरी कक्षा में वैलेंस इलेक्ट्रॉन रखा गया है। इस वैलेंस इलेक्ट्रॉन का वेट जो होता है वो नाइन पॉइंट ग्यारह into ten to the power thirty one kilogram होता है। और इस इलेक्ट्रॉन पे जो चार्ज होता है वो one point six into ten to the power nineteen coulomb होता है। और प्रोटॉन पर भी इस इलेक्ट्रॉन के बराबर ही चार्ज होता है, जो कि one point six into ten to the power nineteen coulomb होता है। लेकिन इलेक्ट्रॉन में नेगेटिव चार्ज होता है और प्रोटॉन में पॉजिटिव चार्ज होता है। और जो न्यूट्रॉन होता है वो चार्ज रहित होता है, इस पर नो चार्ज रहता है। और जो प्रोटॉन है इसका जो द्रव्यमान होता है, ये जो मास होता है वो one point sixty seven into ten to the power minus twenty seven coulomb होता है।
इनमें सबसे हल्का इलेक्ट्रॉन होता है और इलेक्ट्रॉन से भारी प्रोटॉन होता है और प्रोटॉन से भारी न्यूट्रॉन होता है, अर्थात सबसे भारी न्यूट्रॉन होता है। इस परमाणु के मध्य में एक न्यूक्लियस होता है जिसमें कि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन उपस्थित होते हैं। और जो बाहरी कक्षा होती है इसमें वैलेंस इलेक्ट्रॉन उपस्थित होता है। जैसे जैसे कक्षाएँ बढ़ती जाती है इसमें वैलेंस इलेक्ट्रॉन भी परिवर्तित होते जाते हैं। जो परमाणु की कक्षाएँ होती है, जैसे जैसे कक्षाएँ बढ़ती है इसमें इलेक्ट्रॉन रखने की क्षमताएँ बढ़ती जाती है। जैसे पहली कक्षा में दो, दूसरी में आठ, तीसरी में अठारह और चौथी में बत्तीस, इसी प्रकार बढ़ती जाती है। ये टू एन स्क्वायर के अकॉर्डिंग बढ़ती जाती है। जैसे फर्स्ट में टू इंटू वन स्क्वायर बराबर क्या होगा, टू। फॉर्मूले के अनुसार सेकंड कक्षा में क्या होगा, टू इंटू टू स्क्वायर बराबर आठ इलेक्ट्रॉन। इसी प्रकार इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग जैसे जैसे कक्षाएँ बढ़ती जाती है इसमें चार्ज रखने की स्पेस भी बढ़ती जाती है। न्यूट्रॉन पर कोई चार्ज नहीं होता है, न्यूट्रॉन उदासीन होता है। परमाणु में जो इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन होता है उनका रिलेंस, रिलेशन अर्थात संबंध एम ई बराबर एम पी अपॉन 1840 होता है। ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। अब अगला पॉइंट, आवेश। आवेश एक अदृश्य फिनोमेना होता है जो कि किसी वस्तु के पास लाने से आकर्षण या प्रतिकर्षण का अनुभव अपने ऊपर करता है। और आवेश, आवेश को क्यू से प्रदर्शित करते हैं तथा इसकी इकाई कूलम होती है। आवेश अर्थात चार्ज जो होता है वो दो प्रकार का होता है, पॉजिटिव और निगेटिव। पॉजिटिव पॉजिटिव एक दूसरे को रिपल करते हैं अर्थात प्रतिकर्षित करते हैं और निगेटिव निगेटिव भी एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं और पॉजिटिव निगेटिव एक दूसरे को आकर्षित करते हैं और निगेटिव पॉजिटिव भी एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, अर्थात समान चार्ज जो समान आवेश होता है वो एक दूसरे को प्रतिकर्षित करता है और असमान आवेश जो होता है वो एक दूसरे को आकर्षित करता है। कंजर्वेशन प्रॉपर्टी ऑफ चार्ज, अर्थात आवेश के संरक्षण के गुण के अनुसार आवेश को ना ही उत्पन्न किया जाता है और किया जा सकता है और ना ही नष्ट किया जा सकता है। इसे केवल एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित किया जा सकता है। विद्युत एक ऊर्जा है जिसका प्रयोग बड़ी से बड़ी मशीनों को चलाने के लिए, लाइट जलाने के लिए और बहुत से इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट यंत्र को चलाने के लिए किया जाता है। विद्युत एक अदृश्य है, लेकिन इसको चलाने के लिए, इसको एक स्थान से दूसरे स्थान पर परिवर्तित कर, ये ट्रांसफर करने के लिए एक माध्यम की जरूरत होती है। उस माध्यम को कंडक्टर या चालक कहते हैं। जैसे कि इसमें लिखा है, विद्युत विद्युत एक प्रकार की ऊर्जा है जिसका प्रयोग आजकल के क्षेत्र में मश, बड़ी से बड़ी मशीनों को चालू करने में किया जाता है। विद्युत एक अदृश्य ऊर्जा है जो कि विद्युत बहुत कम समय में बड़ी से बड़ी मशीनों को चलाती है या ऑपरेट करती है। विद्युत का वेग प्रकाश के वेग के बराबर होता है, परंतु विद्युत को चलने के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। वह माध्यम चालक या कंडक्टर कहलाता है। सबसे अच्छा चालक सिल्वर को माना जाता है, उसके बाद में कॉपर और कॉपर के बाद एल्यूमिनियम आदि आते हैं। इलेक्ट्रिक करंट तथा विद्युत ऊर्जा। विद्युत ऊर्जा या करंट टोटल नंबर ऑफ आवेश को, अर्थात किसी कंडक्टर में टोटल प्रवाहित आवेश के मान को करंट कहते हैं और करंट की यूनिट एम्पियर होती है। जैसे कि किसी चालक में मुक्त इलेक्ट्रॉन के प्रवाह की दर अर्थात मुक्त इलेक्ट्रॉन के गतिमान दर विद्युत धारा कहलाती है। विद्युत धारा को आई से प्रदर्शित करते हैं और इसकी इकाई एम्पियर होती है। विद्युत धारा आवेश के रूप में मुक्त इलेक्ट्रॉनों की कुल संख्या को दिखाती है, जहां Q बराबर N E coulomb में। यदि किसी चालक में एक एम्पियर की करंट एक सेकंड के लिए प्रवाहित की जाए तो चालक में एक कूलाम चार्ज अर्थात आवेश उत्पन्न होगा। एम्पियर एम्पियर बराबर कूलोम प्रति सेकंड होता है, या एक एम्पियर बराबर एक कूलोम पर एक सेकंड होता है, या एक एम्पियर बराबर आवेश अपॉन समय होता है, और या एक या एम्पियर बराबर क्यू अपॉन टी होता है। क्योंकि आवेश को कूलम में मापते हैं और समय को सेकंड में मापते हैं और करंट को एम्पियर में मापते हैं। किसी चालक में प्रति सेकंड फ्लो होने वाले मुक्त इलेक्ट्रॉन की कुल संख्या विद्युत धारा कहलाती है, जहां Q बराबर एन ई कूलम में और Q Q Q बराबर I T, अर्थात Q बराबर I T, तो Q Q Q बराबर I T है तो Q के मान I T रखा बराबर एन ई, अर्थात करंट बराबर एन ई अपॉन टी, अर्थात current ampere N E, N E क्या है Q और टी सेकेंड एम्पियर में, ऊपर वाले फॉर्मूला के अकॉर्डिंग। किसी चालक में प्रति सेकंड फ्लो होने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या 6.25 into ten to the power eighteen electrons होते हैं। अब वोल्टेज, वोल्टेज किसी चालक में मुक्त इलेक्ट्रॉनों को गति देने के लिए जिस बल की आवश्यकता होती है उसे वोल्टेज कहते हैं। वोल्टेज को विद्युत दाब या इलेक्ट्रिक प्रेशर के नाम से भी जाना जाता है। वोल्टेज को हमेशा चालक के सिरों पर लगाया जाता है, इसे कैपिटल वी से प्रदर्शित करते हैं और इसकी इकाई वोल्ट होती है। जब हम जनरेटर के द्वारा EMF जनरेट करते हैं तो वही EMF लोड के टर्मिनल पर आकर वोल्टेज बन जाता है। अब पोटेंशियल या वोल्टेज, यदि किसी धनात्मक इकाई चार्ज को अनंत से पोटेंशियल, इसकी इकाई भी वोल्ट होती है। यदि किसी धनात्मक इकाई चार्ज को अनंत से किसी एक बिंदु तक लाने के लिए किया गया कार्य वह इकाई वोल्ट, इसकी एक इकाई वोल्ट होता है। वोल्ट बराबर क्या होता है? I R, और वोल्ट बराबर डब्ल्यू अपॉन क्यू, अर्थात वोल्ट बराबर जूल अपॉन कूलॉम। अब वोल्टेज ड्रॉप, वोल्टेज ड्रॉप।
वोल्टेज ड्रॉप, वोल्टेज ड्रॉप की यूनिट भी वोल्ट होती है। प्रतिरोध के लिए, प्रतिरोध रेजिस्टेंस के लिए जो वोल्टेज ड्रॉप होता है वो V equal I R होता है, अर्थात V बराबर I into are. और कैपेसिटर के लिए जो वोल्टेज ड्रॉप होता है वो होता है एक्स सी बराबर वन अपॉन डब्ल्यू सी, या इसे one upon two five F C लिख सकते हैं, लेकिन ओम में। और इस प्रकार वी सी बराबर आई इंटू सी वोल्ट में। और इंडक्टर के लिए, इंडक्टर के लिए, अब इंडक्टर के लिए, इंडक्टर के लिए एक्स एल बराबर डब्ल्यू एल वोल्टेज ड्रॉप होता है। और इसी को जब हम ओम में कन्वर्ट करते हैं तो टू फाइव एफ एल द्वारा कन्वर्ट करते हैं। उसमें जो रेजिस्टेंस अर्थात प्रतिरोध की जो यूनिट होती है वो ओम में होती है, कैपेसिटेंस सी की जो यूनिट होती है वो फेरेड में होती है, और इंडक्टर एल की जो यूनिट होती है वो हेनरी में होती है। EMF या विद्युत वाहक बल, EMF का पूरा नाम इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स है। यह EMF किसी वोल्टेज, किसी स्रोत द्वारा जनरेट किया जाता है, जिसके थ्योरी के अनुसार किसी स्रोत के द्वारा उत्पन्न किया जाता है EMF या विद्युत वाहक बल कहलाता है। जब यदि EMF चालक के सिरों पर लगाया जाता है, अर्थात परिपथ के में लोड के अक्रॉस लगाया जाता है, तो यह वोल्टेज बन जाता है। EMF हमेशा वोल्टेज से ज़्यादा होता है, क्योंकि EMF स्रोत द्वारा जनरेट किया जाता है और वोल्टेज जो है यही, यही EMF जब जनरेट सोर्स के द्वारा होकर जब लोड तक जाता है तो वहाँ जाते जाते कुछ वोल्टेज ड्रॉप हो जाता है और वो जो लोड के अक्रॉस मिलता है उसी को वोल्ट कहते हैं। इसी कारण EMF voltage से अधिक होता है। देखिए चित्र के अनुसार ये एक अल्टरनेटर है, इसमें अल्टरनेटर के द्वारा EMF जनरेट किया जाता है और जब इस EMF को लोड के अक्रॉस लगाया जाता है तो यह वोल्टेज बन जाता है। अतः यह EMF जब लोड तक जाता है तो यहाँ पर बीच में कुछ न कुछ वोल्टेज ड्रॉप हो जाता है। इसी कारण जो EMF है वो वोल्टेज से बड़ा होता है।
दूसरी भाषा में किसी चार्ज को एक स्थान से दूसरे स्थान तक प्रवाहित करने वाला कारक EMF होता है, वो इसकी इकाई वोल्ट होती है। पोटेंशियल डिफरेंस या विभवांतर। विभवांतर या पोटेंशियल डिफरेंस दो बिंदुओं के बीच का अंतर होता है, अर्थात बिंदु ए और बिंदु बी के बीच का जो डिफरेंस रहेगा वही पोटेंशियल डिफरेंस कहलाएगा। मान लीजिए यदि पॉइंट ए पर या वी ए पर 10 वोल्ट है और जब यह 10 वोल्ट इस रेजिस्टेंस को क्रॉस करते हुए बिंदु बी पर जाता है तो कुछ न कुछ वोल्टेज ड्रॉप होकर यहाँ पर 9 वोल्ट प्राप्त होता है। तो यही बिंदु वी ए और वी बी के बीच का वोल्टेज डिफरेंस कहलाएगा, अर्थात इन दोनों के बीच का वोल्टेज डिफरेंस क्या रहेगा, 1 वोल्ट। आगे बढ़ते हैं। नंबर टू में जैसा कि दर्शाया गया है V1 और V2 दो बिंदु दर्शाए गए हैं। इसमें जो वोल्टेज करंट है वो V1 से V2 की ओर प्रवाहित हो रहा है। अर्थात हम एक बात जानते हैं कि करंट हमेशा हाई की हाई से लो की तरफ प्रवाहित होता है, अर्थात V1, V1 पर हाई करंट है और V2 पर कम करंट है। इसी कारण करंट V1, V1 से V2 की ओर प्रवाहित हो रहा है। तो करंट I बराबर V1 minus V two, क्यों? क्योंकि जो अधिक है उसी में से हम जो कम है उसको घटाएँगे, इसलिए V1 minus V two और ओपन में जो उसके बीच में इन दोनों बिंदु के बीच में जो रेजिस्टेंस जितना प्रतिरोध पड़ रहा है उसको लिखेंगे। इसी प्रकार जब यदि थर्ड पॉइंट के अनुसार जब V1 बड़ा है और V2 की ओर करंट प्रवाहित हो रहा है, लेकिन V2 minus में है, V2 minus में है तो क्या होगा, I इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग ही होगा, लेकिन I बराबर V1 plus V2 upon R होगा। क्यों? क्योंकि पहले अपन क्या लिखते थे, माइनस we to, तो माइनस we to और इसमें और इसमें से पहले से माइनस लगा है तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। इसीलिए I बराबर V1 minus V two और ओपन में जो इनके बीच जो रेजिस्टेंस पड़ रहा है वो।
पॉइंट फोर इसको भी उसी प्रकार सोल्व करेंगे जैसे कि हम एक दो तीन को की है। इसमें दो प्रतिरोध दिए गए हैं और इसमें जो करंट की प्रवाह की दिशा है वो परिवर्तित कर दी गई है, अर्थात माइनस we to से वी वन की तरफ प्रवाहित करंट हो रहा है। इसका मतलब क्या है, वी वन हाई है और we one, we one low है और वी टू हाई है। तो किधर से करंट जा रहा है, जो, जो हाई है उसको पहले लिखेंगे तो क्या माइनस वी टू, और किधर जा रहा है वी वन के तरफ, तो जिस तरफ जाता है जो लो, लो पॉइंट की तरफ जाता है तो क्या माइनस वी वन। और ओपन में क्या लिखते हैं अपन, जो दो पॉइंट के बीच में जो रेजिस्टेंस पड़ते हैं अर्थात आर वन आर टू इसमें पड़ रहे हैं, तो ओपन में क्या लिख देंगे R one plus R two, और करंट क्या एम्पियर में। जैसे कि किसी दो बिंदु के बीच जो वोल्टेज का डिफरेंस होता है वह वोल्टेज डिफरेंस कहलाता है। कहना का तात्पर्य यही है कि जो दो अलग-अलग बिंदु है उनके बीच जो डिफरेंस है, अर्थात V1 के ऊपर अलग मान है और V2 के ऊपर जो अलग मान है, इन दोनों के बीच कितने का अंतर है, कितने का डिफरेंस आता है, उसी को वोल्टेज डिफरेंस कहते हैं। या जैसे कि V1 में 10 एम्पियर करंट है, सॉरी इसकी माइनस वी टू पर 10 एम्पियर करंट है और V1 पर 8 एम्पियर करंट प्राप्त होता है, तो इसका वोल्टेज डिफरेंस क्या होगा, 10 मतलब हाई, हाई को हाई में से कम को घटाएँगे तो हाई कितना है अपना 10 एम्पियर, तो 10 एम्पियर में से लो कितना है 8 एम्पियर, तो 10 में से 8 घटाएँ तो कितना आएगा 2, 2 एम्पियर क्या हो जाएगा अपना वोल्टेज डिफरेंस हो जाएगा। तो दोस्तों आज का लेक्चर यहीं तक रखते हैं, क्योंकि कल हम रेजिस्टेंस पढ़ने वाले हैं और रेजिस्टेंस का कॉन्सेप्ट जो है काफ़ी लंबा जाने वाला है, क्योंकि उसमें प्रतिरोध क्या है, उसकी रेजिस्टिविटी, सीरीज पैरेलल कॉम्बिनेशन और उससे रिलेटेड जो रेजिस्टेंस से रिलेटेड जो न्यूमेरिकल बनते हैं सीरीज पैरेलल कनेक्शन के, वो न्यूमेरिकल सोल्व करेंगे। तो इसीलिए आज के लेक्चर तक यहीं तक रखते हैं। और एक प्रॉपर वे में नोट्स बनाइए, कुछ भी स्किप मत कीजिए, क्योंकि आपको स्टेप बाय स्टेप सारा स्टडी मटेरियल प्रोवाइड कर दिया जाएगा। लेकिन ये मैं पीडीएफ तो आपको दूँगा, लेकिन इसमें कुछ मैं अपनी ओर से एक्स्ट्रा चीज़ें इंक्लूड करता हूँ, वो चीज़ें पीडीएफ में नहीं रहेगी, इसलिए खुद से आपको नोट्स बनाना बहुत ज़रूरी है। और दोस्तों इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास भी शेयर कीजिए ताकि अधिक से अधिक बच्चों तक स्टडी मटेरियल पहुँच सके। तो चलिए आज की सेवा यहीं तक रखते हैं। Thank you.